हमारे किसان بھائیوں का सबाल रहता है कि लहसन में पीला पन रोग आ गया है या जुलसा रोग लग गया है और दूसरा सबाल ये रहता है लहसन या प्याज कीफसल के पास एक हरे रंग का यीड़ा है जो फसल को काफ़ी नुकसान पूँचाता है इसका हमारे लिए निदान बताएं ये हमारे किसान भाईयों को सवाल रहता है तो नमस्कार किसान भाईयो मैं संदीप सिंग आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल संदीप एगरी साइंस किसान भाईयो चैनल पर अगर नए है तो चैनल के लिए सब्सक्राइब करें और बैल गंटी दवार ना भूलें तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं किसान भाईयो लेसुन की फसल में जुलसा या पीलापन रोग आ गया है तो ये एक पिरकार का रोग होता है ये फफुन्दी जनित रोग होता है ये इसको खत्म करने के लिए हमें फफुन्दी नासक दवा की जरूरत पढ़ती है तो आज मैं आपको फफुन्दी नासक दवा के बारे में बता रहा हूँ आपको लेना है मैनको जैब 75% WP ये एक फफुन्दी नासक दवा है जो की मार्केट में बड़े आसानी से मिल जाएगी आपके लिए तो आपको इसकी मातरा लेनी है दो ग्राम पिरती लीटर पानी के हिसाब से और ये है आपको लैसन की फसल पर इस्प्रे कर देना है इसका याद रखने वाली बात ये है कि नमी होना चाहिए आपकी लैसन के खेट में जो फफुन्दी बज़े से जो रोग बना है वो खत्म हो जाएगा इस फफुन्दी नासक से अब बात करते हैं अपने दूसरे सवाल की तरफ कि लैसन या प्याज में जो हरे रंग का कीड़ा लगा है उसे हम कैसे खतम करें तो उसे खतम करने के लिए आपको ये कीट नासक का साल्ट लेना होगा किलोरो फायरी फास 20% EC ये मार्केट बड़े आसानी से मिल जाएगी आपको इसकी मातरा लेनी है दो से तीन एमल प्रती लीटर पानी के हिसाब से ये आपको मिक्स कर लेना है और इस प्रे कर देना है पौदे के उपर ये समस्या खतम हो जाएगी किसान भायू ये हरे रंगा जो कीड़ा होता है ये रात के समय फसल को सतय से काट देता है जिससे हमारा पाउधा बेकार हो जाता है ये दिन में मालूम नहीं पड़ता है तो जो मैंने बताया है किलोरो फायरी फास 20% टीसी इसका आप चरकाव कर देते हैं तो इससे आपको निजात मिल जाएगी किसान बायो इन दोनों सवालों से रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल रह गया हो तो नीचे कमेंट करके मुझसे पूछे मैं आपको रिप्लाई दे दूँँगा वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल के लिए सबस्क्राइब करें और बेल घंटी दवाना ना भूले तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते तब तक के लिए धन्यवाद